Hello दोस्तों स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे चैनल सदगुरु हेल्प एजुकेशन में। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा-9th के रहीम दास जी के जीवन परिचय के बारे में। तो चलिए वीडियो को लेट न करते हुए स्टार्ट करते हैं। रहीम का पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। इनका जन्म सन 1556 ईस्वी को लाहौर में हुआ था। इनके पिता बैरम खां मुगल सम्राट अकबर के संरक्षक थे। किन्हीं कारणवश अकबर बैरम खां से रुष्ट हो गए थे और उन्होंने बैरम खां पर विद्रोह का आरोप लगाकर हज करने के लिए मक्का भेज दिए थे। मार्ग में उनके शत्रु मुबारक खां ने उनकी हत्या कर दी। बैरम खान की हत्या के पश्चात अकबर ने रहीम और उनकी माता को अपने पास बुला लिया और रहीम की शिक्षा की समुचित व्यवस्था किए। प्रतिभासपन रहीम ने हिंदी, संस्कृत, अरबी, फारसी, तुर्की आदि भाषाओं का अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया था। इनकी योग्यता को देखकर अकबर ने अपने दरबार के नौ रत्नों में स्थान दिया। मुसलमान होते हुए भी यह श्री कृष्ण के भक्त थे। अकबर की मृत्यु के पश्चात जहांगीर ने इन्हें चित्रकूट में नजरबंद कर दिया, जिसके कारण यह ढेर दिन तक जीवित नहीं रह सके और इनकी मृत्यु सन 1627 ईस्वी में हो गई। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं रहीम सतसई, श्रृंगार सतसई, मदनाष्टक आदि। आज के लिए बस इतना ही। मिलते एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।